सिगनेट, सिगनेट, सिगनेट आउटर डेट, 560 मिलिमेटर और काबिरेट की आउटर हाइट, साइट के रिक्वार्मेंट के अनुसार, 1200 मिलिमेटर से लेकर 1500 मिलिमेटर तक होनी चाहिए इसकी फिटिंग लगभग पैंटर यूनिट जैसी ही है, मगर आप ध्यान से देखिए इसे कैसे इंस्टॉल करता है यह स्लाइडर है, इस तरह से हमें चार स्लाइडर बॉक्स में से मिलेंगे इसमें चैनल गाइड अल्रेडी इंसर्ट किया है यह राइट एंगल सपोर्ट है, इसमें नीचे दो और उपर दो होस दिये हुए है अब स्लाइडर के उपर राइट एंगल सपोर्ट को इसकू से फिट करना है इस तरह चारो स्लाइडर में राइट एंगल सपोर्ट फिक्स करने है लेफ राइट लेफ राइट इस तरह चारो स्लाइडर रेडी हो गए अब बॉक्स में दो वर्टिकल इनर फ्रेम बाहर निकाली है यह है वर्टिकल इनर फ्रेम इसके उपर एक्षेंशन फ्रेम दी हुई है और यहाँ जो बॉल्ड दिया है यह फ्रेम की फ्रेंट साइड है और फ्रेम के दोनों साइड में होस दिये हुए है लेफ एंड राइट साइड के स्लाइडर को फ्रेम के बॉटम साइड में इसको से फिट कर दीजिए प्रेम के लाइड बॉल्ड दीजिएव प्रेम के लाइड में है यह अपर स्टाइडर है इसे फ्रेम को एक्स्टेंशन फ्रेम के उपर दिये हुए होल्स में इस बूसे फ्रेम के उपर दिये अप अपर स्टाइडर के नीचे स्टाइडर कैस को इसको से फ्रेम कर दिजिये इसे तराव से दोनों vertical inner frame को fit कर दीजिए दिये हुए drawing को थीक से देखिए अब drawing को cabinet के base panel पर surface match करके लखिए drawing के mark पर पंच कीजिए अब top panel के drawing को cabinet के top से match करके tape से stick करिए drawing के mark पर पंच कीजिए ड्रॉइन निकाल कर पंच मार्क पर टू एमें के दिल बिट से ड्रिल की दिले कर द्रिछ पंच का जिले रड़ गया कर दो is झाल झाल अब दोनो वर्टिकल इनर्स को केविनेट के बॉर्टम पैनल के ड्रिल होल्स पर स्मैच करके रख दिए उवर्टम शूसे फ्रिकल के अहीं है एप झाल झाल अब टॉप साइड में एक्सेंशन फ्रेम को उपर खीच कर इस्कू से फिट कर देए झाल झाल यह कॉर्नर क्लिफ है इसे बेस पैनल पर फ्रेंट साइड के होल्स पर मैच करके इसकू से फिट कर देए वैसे ही अपर बॉटम में भी फ्रेंट के ड्रिल होल्स पर कॉर्नर क्लिफ मैच करके फिट कर दीजिए यह बेरिंग है इसे अब कॉर्नर क्लिफ पर रख दीजिए अब वर्टिकल आउटर फ्रेंट को दीजिए उसे यहां होल दिया हुआ है फ्रेंट के होल को कॉर्नर क्लिफ के उपर लग दीजिए और उपर के कॉर्नर क्लिफ में इंसर्ट दीजिए अब फ्रेंट को इसकूल से काइट करें ताकि फ्रेंट बिक्स रहे इसी तरह दूसरी वर्टिकल आउटर फ्रेंट को फ्रेंट कीजिए अब बॉक्स में से बास्केट निकाले और वर्टिकल निकाल फ्रेंट में इंसर्ट करें और दूसरी बास्केट वर्टिकल आउटर फ्रेंट में इंसर्ट करें अब दूनों बास्केट को बराबर दूरियों पर रखकर आउटर फ्रेंट के स्टॉपर को अपर बोल्ट पर इसको से फिट करें झाल झाल इसी तरह दूसरी आउटर फ्रेम के स्टॉपर को भी झाल झाल करे। करें थाटर पुर द्र दूसरी आचे जाटर इसी तरह दूसती पाल you चारो स्राइडर कैप को वे स्राइडर में इंसेट कर दीजिए इसके बाद इनर और आउटर फ्रेम को स्राइडर सपोर्ट से फिट की दिये इसे आउटर फिटने से इनर फ्रेम की मुमें पोजाइडर अब डबल पैंटर युनीट के दोनों डोर पर 32 mm के ब्रिक ब्रिट से दोर हिंजेस खटक रिए अब 90 डिगरी के दोर हिंजेस को राउंड किये हुए हिंजेस कटर से मैच करके इसको से फिट की जिए अब डोनों डोर के दोर हिंजेस खटक रिए अब बास के फोल्डर स्क्रिप को फिक करने के लिए हिंजेस के साइट से 80 mm पर मार्क करें और दूसरे साइट से 72 mm पर मार्क करें और बॉटम साइट से 34 mm पर मार्क करें मार्क पर ड्रिल ब्रिट से ड्रिल कर दीचिए अब दोनों बास के फोल्डिंग स्क्रिप दीचिए होल्स किये हुए जगे पर मैच करके इसको से फिट कर दीचिए दोर के टॉप साइट में सेम डिस्तिंस लेकर मार्क करके इसको से फिट कर दीचिए कर दोर कर दीचिए अब दोर के दीचिए इस तरह दोनों स्क्रिप फिट हुई इसी तरह दूसरे डोर को भी बास्केट होल्डिंग स्क्रिप फिट कर दीजी अब डोर को केबिनेट से मैश करे और हिंजेस के दिये हुए होस को मार्किंग करे डोर को बाहर निकाल ले मार्किंग के हुए जगह पर पंच करके ब्रिल कर दीजी इसी तरह दूसरे डोर को केबिनेट से मैश करके इंजेस के होल्स की मार्किंग करें पंच करके ब्रिल करें अब दोनों दोर को होल्स से मैच करके इसकू से फिट कर दीजी एंजे अबूल झाल अब सभी बास्केट को इंसेट कर दीजिए कर दो झाल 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 सब्से बहतरीन और अनोखी जोडी डबल पेंट्री यूनिट हो गया रेडी